हेलो दोस्तों तो स्वागत है आपका इस चैनल में चेरिश Traveller में। तो आज मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैंने ये बाइक परचेज़ करी है ct 125x जो कि BAJAJ की है। तो आज मैं आप सभी लोगों को इसके बारे में थोड़ा सा जानकारी दे दूँगा। अभी मैंने वैसे इसको ज़्यादा चलाया नहीं है, मैंने बस इसको अभी दो सौ ढाई सौ के आसपास चलाया, दो सौ ढाई सौ किलोमीटर। तो थोड़ा सा आपको बता दूं कि ये बाइक किस तरीके से चलती है, क्या इसकी highway की परफॉर्मेंस है। आज मैं इसको highway पे टेस्ट करूंगा, आपको बताऊंगा सस्पेंशन कैसा है, किस तरीके का पिकअप है। तो चलते हैं, शुरू करते हैं। तो जैसे मैं निकला, इनिशियली पिकअप तो बहुत ही अच्छा है इसका, इसके comparison में, मतलब जो भी इसके comparison में जो भी बाइक्स आती है, हीरो की आती है, होंडा की आती है, तो उसके comparison में इसका पिकअप मेरे को अच्छा लगा। एकदम से ये स्पीड पकड़ती है, एटी नाइन्टी तक तो आराम से चली जाती है ये, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो सौ सौ की स्पीड भी पकड़ लेगी ये आराम से, लेकिन मेरे पास ये ड्रम वाला वेरिएंट है, तो मैंने डिस्क वाला लेना था वैसे। तो हमारे जम्मू में आपको पता है, थोड़ा जो गाड़ियाँ बाहर लॉन्च हो जाती हैं तो हमारे जम्मू में थोड़ी लेट पहुँचती हैं। हम जम्मू के रहने वाले हैं, तो इधर डिस्क वाला वेरिएंट मेरे शोरूम में अवेलेबल नहीं था, तो इसीलिए मैंने ड्रम वाला ले लिया फिर। तो जिस दिन मैं बाइक ख़रीदने गया तो वैसे ऑप्शन तो बहुत सारे थे, पहले हीरो के शोरूम में ही गया था, तो मेरे को इसका रेट भी अच्छा लगा और बाइक भी मेरे को चलाने में अच्छी लगी। और साथ में ये मेरे को जो कि स्प्लेंडर प्लस है जो आ रही है आजकल, तो उसके बराबर का रेट मेरे को 125 सीसी का मिल गया। वो 98 सीसी की है, 100 सीसी की है। तो उसके मुकाबले में ये गाड़ी थोड़ी वज़न में भी थोड़ी ज़्यादा है उससे, मेरे ख्याल से 10-15 किलो ये उससे हैवी है। रोड पे पकड़ बना के चलती है, अच्छी चलती है, ट्यूबलेस टायर है, ठीक है, थोड़े से उससे थोड़े अच्छे फीचर है इसमें, तो मज़ा आता है इसको चलाने में। मतलब कि जिस हिसाब से आपने पैसे खर्च करे हैं ना, अगर आप स्प्लेंडर पे पैसे खर्च करोगे और इस पे करोगे तो आपको डेफिनेटली इस पे ज़्यादा मज़ा आएगा और आपको ऐसा लगेगा कि आपने जहाँ पे जो पैसा खर्च करा है वो आपने अच्छी जगह पैसा लगाया है। तो सस्पेंशन की बात करें, वो भी अच्छा लगा मेरे को। चाहे आप कच्चे रास्तों पे चलाओ, चाहे आप पक्के रास्तों पे चलाओ, सस्पेंशन इसका अच्छा है। डबल स्प्रिंग लगा हुआ है पीछे, आगे वाला भी अच्छा सस्पेंशन है इसका। तो माइलेज की बात करूँ तो अभी तक तो मेरी बाइक दो सौ ढाई सौ के आसपास चली है। अभी तक तो मैंने ख़ास इसका टेस्ट करा भी नहीं है, लेकिन जो शोरूम वाले हैं वो तो सेवेंटी के आसपास बता रहे हैं कि highway पे आपको अगर आप साठ सत्तर की स्पीड पे चलते हो तो सेवेंटी सेवेंटी फाइव ये आपको आराम से दे देगी। लेकिन मैं मान के चलता हूँ कि अगर आ, ये हमें साठ पैंसठ की एवरेज भी अगर दे देगी तो बहुत अच्छी माइलेज मानूँगा मैं इसको, क्योंकि एक तो ये हैवी हैवी में है बाइक, थोड़ी वज़न में थोड़ी ज़्यादा और ऊपर से एक सौ पच्चीस सीसी इंजन है। तो अगर ये साठ पैंसठ की दे देगी तो मेरे हिसाब से ये अच्छा माइलेज रहेगा और रेट भी इसका जेन्युइन है इस बाइक का। बाकी चलने में अच्छी चल रही है, कंफर्ट है गाड़ी में। जो इसको राइड कर रहा है वो भी बिल्कुल एकदम स्ट्रेट पोजीशन में बैठेगा, कोई थकावट महसूस नहीं होगी। मैंने वैसे अभी तक इसमें ज़्यादा सफ़र नहीं किया, ये ब्रेकिंग टेस्ट था इसका, अच्छा लगा ब्रेकिंग मेरे को, लेकिन फिर भी इतना मज़ा नहीं आया इसमें ब्रेकिंग में, क्योंकि शायद इससे अच्छी ब्रेकिंग डिस्क वाले मॉडल की है। तो चलो फिर भी आजकल आपको पता ही है कॉम्बी ब्रेक सिस्टम आ रहा है, तो थोड़ा बहुत उसमें फ़र्क पड़ जाता है, लेकिन फिर भी इतनी ख़ास ब्रेकिंग मेरे को इसकी नहीं लगी है। तो वाइब्रेशन की बात करूँ, जैसे आप 90 से 80 से ऊपर जाते हो तो डेफिनेटली इसमें वाइब्रेशन थोड़े बहुत हैं, जो कि आपको हैंडल पे इतने ज़्यादा महसूस नहीं होंगे, लेकिन आपके फुट पे और थोड़ा बहुत मतलब आपको चलाते वक्त खुद ब खुद पता चल जाएगा कि हाँ थोड़े बहुत वाइब्रेशन इसमें है, क्योंकि BAJAJ की बाइक है, थोड़ा बहुत शायद इसमें हो सकता है। वाइब्रेशन तो होंडा की बाइक्स में भी है, इसमें भी है, हीरो की बाइक्स में भी है। इतना हैवी इंजन तो इनका है ही नहीं है, सिंगल सिलेंडर इंजन आते हैं इनके, लेकिन फिर भी उस हिसाब से अच्छा लगा पैकेज मेरे को मतलब। तो मैंने वैसे कुछ ख़ास, आप मानोगे कि मैंने कुछ ख़ास सर्वे किया बाइक्स के बारे में, तो मैंने इतना नहीं आगे पीछे वो कंफर्म करा। सीधा एक ही दिन में मैंने गया, पहले हीरो के शोरूम में गया और उसके बाद BAJAJ के शोरूम में चला गया। हीरो वाली बाइक्स देखी तो हीरो वाले बंदों को मैंने सीधा बोला कि मैं पहले एक बार BAJAJ के शोरूम में जाऊंगा, अगर मेरे को उधर कुछ अच्छा लगा तो मैं देखूंगा। तो बुराई करना तो सबकी आदत है एक दूसरे की, मतलब जो भी आपको पता है अपोजिशन में हो या अपोजिट कोई भी हो, वो एक दूसरे की बुराई करते हैं। हीरो वाले बोलते हैं कि BAJAJ की बाइक अच्छी नहीं है और BAJAJ वाले बोलते हैं हीरो की बाइक अच्छी नहीं है।
तो जिस बंदे ने पैसे खर्चने हैं, डिसीज़न उस पर है, ठीक है, किसी की बातें क्यों सुननी है। जो मैंने पैसे खर्च करने थे, जो मेरे मन को चीज़ अच्छी लगी है, जो मेरे को चीज़ पसंद आई है, मेरे को कंफर्ट लेवल पसंद आया, इसका पिकअप अच्छा लगा, इसकी पावर अच्छी लगी, पाँच गियर है गाड़ी में, तो मेरे को अच्छा लगा, तो मैंने सोचा कि ये गाड़ी मेरे को परचेज़ करनी चाहिए, तो मैंने ये बाइक परचेज़ करी है। तो <clears throat> उसी हिसाब से मैंने झट से एक ही दिन में ये गाड़ी ले ली। उसके बाद मैं किसी और शोरूम में गया नहीं, ना मैं जामा के शोरूम में गया, ना होंडा के, ना हीरो के। मेरे को एकदम से ये बाइक पसंद आ गई क्योंकि इसका रेट भी बहुत ही जेन्युइन था। सौ सीसी की बाइक में इसका तो एक सौ पच्चीस सीसी का रेट मिल रहा है गाड़ी का, तो अच्छी लगी ये मेरे को बाइक। और देखिए highway की परफॉर्मेंस है इसकी। मैं इतना तेज़ तो नहीं चलता हूँ, लेकिन फिर भी आपको कभी इसकी टॉप स्पीड टेस्ट करवाऊँगा, बताऊँगा किस तरीके से ये कितनी टॉप स्पीड पकड़ती है, कितने सेकंड में पकड़ती है। कभी कभार drag race भी बताऊँगा इसकी करके। तो अगर ऊपर वाले ने चाहा तो इसके लंबे लंबे टूर भी लगाऊँगा, क्योंकि मैंने मेरा मेन पर्पज़ ही था लॉन्ग टूर के लिए। मैं तो बजट मेरा सौ सीसी बाइक का ही था, लेकिन सौ सीसी बाइक में मुझे ये एक सौ पच्चीस मिल गई है। उस मतलब कि सौ सीसी बजट में एक सौ पच्चीस सीसी मेरे को मिल गई है। तो ग्राउंड क्लियरेंस भी इसका वन सेवेंटी के आसपास है, बहुत ही अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस है इसका। कहीं भी आप कच्चे रास्ते में जाओ तो ये छोटी मोटी टच नहीं होती है नीचे ये बाइक, ना ही छोटे मोटे गड्ढों को ये वो करती है, महसूस करती है, ठीक है। आराम से चलती है बिना किसी दिक्कत के। तो मेरी आप सभी लोगों से, सभी दोस्तों से, भाइयों से, बहनों से बस यही गुजारिश है कि आप ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। अभी शुरुआत है, अगर आपका सपोर्ट रहा तो आगे आगे अच्छे अच्छे वीडियो लाएंगे, अच्छा अच्छा काम करेंगे। हमें भी थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा आपसे, हम भी थोड़ा मोटिवेट होंगे आपसे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना।